स्वागत है हमारे इस पांचवें lecture में जहाँ पे हम पढ़ेंगे Statements. तो Statement हमारे पास तीन टाइप्स के होते हैं, एक Conditional Statement होता है, एक Jump Statement होता है और एक Loop Statement होता है। Conditional Statement के अंदर हमारे पास simple if, if else, nested if else and switch आता है। वैसे ही जंप के अंदर हमारे पास goto, return, break and continue. तो फाइनली हमारा जो Loop Statement है उसके अंदर तीन प्रकार के आते हैं, वो जो है for loop, while loop and do while loop. तो एक एक कर कर हम सब चीज़ों को देखेंगे और बताते हैं क्या होता है ये। तो पहले बढ़ते हैं हम if else की तरफ। तो इफ यानी कि यस, एल्स यानी कि नो। ओके, आपने कोई एक इंस्ट्रक्शन पास किया है, ओके, तो इंस्ट्रक्शन में आपने कंडीशन दे दिया है, ठीक है। जैसे कि आप एक फॉर्म फिल करने के, वो फॉर्म में आपके पास कंडीशन है, ठीक है, आपका एज अगर 18 होगा तभी आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। तो यहाँ पे आप यूज़ कर सक-, यूज़ कर रहे हो if and else condition. If यानी कि यस, मैं 18 प्लस हूँ तो मैं ये फॉर्म फिल कर रहा हूँ। अगर आप 18 प्लस नहीं हो तो नो हो जाता है, तो यानी कि यहाँ पे एल्स प्रिंट हो जा रहा है। ओके, तो जब भी आपका कंडीशन ट्रू होता है तो if print होता है, फॉल्स होता है तो एल्स प्रिंट होता है। तो ये हो गया हमारे if else. Nested if else क्या होता है हमारा? Nested if else यानी कि if else के अंदर ही एक if else, okay, यानी कि इफ के अंदर इफ। अब होता है लास्ट हमारा switch. तो switch होता है ना, switch भी हमारा कंडीशन पे चलता है, लेकिन switch के पास हमारे पास केसेस होते हैं। तो switch में एक सिंगल कंडीशन आता है, यानी कि आप ए दे रहे हो तो ए ही दोगे, बी दे रहे हो तो बी ही दोगे। वहाँ पे कोई operator like greater than equal to, plus equal to, ये सब नहीं आता है। ओके, वहाँ पे कोई ऑपरेटर्स नहीं आते हैं। switch के अंदर जस्ट आपका वेरिएबल आता है। अब वेरिएबल में जो वैल्यू पास कर रहे हो, जैसे कि 1, तो उस वैल्यू को लेकर वो केसेस में शिफ्ट करता है। ओके, ये जो switch है ना वो हम प्रोग्राम से बेहतर समझेंगे। ओके, तो बाकी जो भी है like goto, return, break और continue, ये हमारे Jump Statement होते हैं। Jump Statement क्या कराता है, एक इंस्ट्रक्शन से दूसरे इंस्ट्रक्शन में जंप कराने में हेल्प करता है। अब फॉर वाइल do while, ये हमारे पास लूप होता है। तो लूप समझते हो ना क्या होता है, जैसे कि आप कोई मीडिया प्लेयर में कोई गाना वगैरह सुन रहे हो, तब जब लूप में डालते हो तो वो गाना घड़ी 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 चलता है, तो उसे बोलते हैं हम लूप। तो यहाँ पे भी हमारा फॉर वाइल do while, इनका भी वही काम है लूप करवाना। तो इनके अंदर हमारे पास कंडीशंस होते हैं, जब तक वो कंडीशन ट्रू होता है वो लूप हमारा चलता रहेगा। ओके, तो ये सब देखते हैं हम एग्जाम्पल के ज़रिए। ओके, सो देखते हैं एग्जाम्पल्स। चलिए इस एग्जाम्पल से समझते हैं if and else होता क्या है। तो यहाँ पे हमने एक फ्लो चार्ट बना लिया है, तो फ्लो चार्ट करीब ऐसे जा रहा है। ओके, तो ऐसे फ्लो चार्ट हमारा जा रहा है।
अब यहाँ पे हो क्या रहा है ओके तो यहाँ पे हमने कंडीशन दे रखा है, क्योंकि इफ़ के अंदर कंडीशन आता है तो कंडीशन दे रखा है एज। अगर यूज़र लाइक यूज़र ने इनपुट डाला और यूज़र का इनपुट से हम पूछ रहे कि यूज़र तुम्हारा एज क्या है बताओ, तो यूज़र ने बोला मेरा एज सेवनटीन है ओके तो एज यूज़र ने दे दिया सेवनटीन। अब क्या हो जा रहा है, हमारा कंडीशन है age should be greater than equal to, यहाँ पे हमने रिलेशनल ऑपरेटर का यूज़ किया है ग्रेटर देन इक्वल टू एटीन। तो कंडीशन बोल रहे हैं हमारा एज जो है या तो इक्वल टू एटीन होना चाहिए या तो एटीन से बड़ा ग्रेटर होना चाहिए। तो यहाँ पे यूज़र ने एज सेवनटीन टाइप कर दिया। तो हमारे पास if and else होता है। अगर कंडीशन ट्रू है यानी कि ये कंडीशन जो है सही हो रहा है तो यस और नहीं तो नो ओके तो यस जहाँ पे हो रहा है यानी कि ट्रू जहाँ पे हो रहा है उसे हम बोलते हैं if okay और जहाँ पे ये फॉल्स हो जा रहा है उसे बोलते हैं हम एल्स ओके तो यहाँ पे हमारा एज जो है सेवनटीन है तो सेवनटीन हमारा एटीन से छोटा है तो ये हो जाएगा हमारा एल्स Statement पे ओके तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन आया, कंडीशन देखा देखा कंडीशन रॉन्ग है तो इफ़ के अंदर नहीं जाएगा, अब ये इफ़ के अंदर नहीं जाएगा, अब ये जाएगा एल्स के अंदर ओके ये चला गया हमारे एल्स के अंदर। अब हम दूसरा लेंगे एज, हमारा एज अब लेते हैं हम ट्वेंटी ओके तो ट्वेंटी में क्या हो जा रहा है, अब यहाँ पे फिर से हमारे पास एक कंडीशन है और हमारे पास एल्स Statement है और if Statement है। तो अब बताओ कि एज हमारा ट्वेंटी होगा तो यूज़र ने जब एक ट्वेंटी मारा तो किस वाले Statement में जाएगा? यस करेक्ट, if Statement में जाएगा। If Statement में जाकर जो इफ़ का जो अंदर जो हमने इंस्ट्रक्शन पास कर रखा है वो प्रिंट कर जाएगा। अगर ये एज हमारा ट्वेंटी से लाइक एटीन से बिलो रहता, एटीन से बिलो रहता तो हमारा जो है ये एल्स Statement में जाता और हम एल्स के अंदर वाला प्रिंट कर देते हैं ओके उसके बाद ये दोनों होने के बाद हम इंस्ट्रक्शन टू की तरफ बढ़ जाते हैं। तो ये हो गया हमारा if and else. तो सिंपल इफ़ में क्या होता है, हमारा एल्स का जो पार्ट है ना वो रहता ही नहीं है, बस हमारे पास इफ़ होता है। अगर ये ट्रू हुआ बस इफ़ चलता है हमारा, उसके बाद डायरेक्टली ये प्रिंट होकर इंस्ट्रक्शन टू में चला जाता है। ये ख़त्म हो गया हमारा if and else normal वाला ओके तो if and else nested, nested यानी कि एक के अंदर एक, यानी इफ़ के अंदर if, if else के अंदर if else, तो उसे बोलते हैं nested if else. तो अब यूज़र ने एज मार दिया एटीन, तो कंडीशन हमारा क्या हो जा रहा है, अगर 18 से बिलो रहता तो डायरेक्टली पहले एल्स Statement में आता और एल्स Statement से डायरेक्टली ये इंस्ट्रक्शन टू में चला जाता। लेकिन अभी यूज़र ने एज 18 मार रखा है तो ये कंडीशन हमारा ट्रू हो जा रहा है, तो हम जाते हैं इफ़ कंडीशन के अंदर। जैसे ही इफ़ कंडीशन के अंदर आया तो कंपाइलर पहले जो इफ़ का पहला वाला Statement है उसे प्रिंट करेगा, फिर कंपाइलर देखेगा हमारे पास तो एक और कंडीशन है जहाँ पे मैंने दिया अगर age equal to equal to seventeen होता तो मैं प्रिंट करता फिर से you are selected, अगर नहीं होता तो मैं फिर से प्रिंट करता एल्स ओके तो यहाँ पे एज 18 था हमारा, तो और इफ़ के अंदर जो दूसरा कंडीशन था, इस इफ़ के अंदर जो दूसरा कंडीशन था वो हमारा एज इक्वल टू 17, तो ये फॉल्स हो जा रहा है। ओके, फॉल्स हो जा रहा है, तो ये वाला एल्स प्रिंट होगा और इंस्ट्रक्शन 2 में आ जाएगा। तो ये पार्ट यहाँ पे कभी प्रिंट होगा ही नहीं, क्योंकि हमारा एज अगर 18 से बिलो हुआ तो हमेशा एल्स में जाएगा, इफ़ में नहीं जाएगा, और एल्स से डायरेक्ट यहाँ पे इंस्ट्रक्शन 2 पे आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने if else और nested if else को फ्लो चार्ट के जरिए समझ लिया। switch, तो switch भी हमारे Conditional Statement है, लेकिन switch में हमारे पास कोई यहाँ पे ऑपरेटर्स नहीं होते, जस्ट हम ये एक वेरिएबल पास करते हैं और इस वेरिएबल का वैल्यू को लेकर switch के अंदर जो केसेस होते हैं ना उसमें हम शिफ्ट करते हैं और या तो switch करते हैं। ओके, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल लेते हैं। इंस्ट्रक्शन 1 में हम कुछ आउटपुट्स पास करते हैं और आउटपुट 1 होगा, 2 होगा, 3 होगा। तो तीनों में मैं Statement प्रिंट करवाऊंगा। अगर यूज़र 1 दबा रहा है तो यूज़र का एज 18 है, यूज़र 2 दबा रहा है तो यूज़र का एज है हमारा 17, अगर 3 दबा रहा है तो यूज़र का एज है हमारा टू, 21 अबव। ओके, तो यूज़र से हमने बोला है अगर तुम्हारा एज अगर 18 है तो प्रेस करो 1, ओके, 17 है तो प्रेस करो 2, अगर अबव 21 है तो प्रेस करो 3। तो यूज़र ने देखा अपने एज के हिसाब से और प्रेस किया 1, तो ए की वैल्यू जो है ना अब 1 हो चुकी है, क्योंकि हम जो 1 वैल्यू है ना ए में स्टोर करवा रहे हैं, तो ए की वैल्यू अब 1 हो चुकी है। अब जैसे ही 1 हुआ तो switch का काम क्या है, केसेस में switch करवाना। ओके, तो इसने क्या किया, जैसे ही वैल्यू 1 हुआ तो केस 1 में शिफ्ट कर गया। ओके, लेकिन अगर यूज़र ने वैल्यू 2 एंटर किया तो ए की वैल्यू 2 हो गई, तो 2 होता है तो ये केस 1 में नहीं जाता है, ये केस 2 में जाता है। 3 हुआ तो वैसे ये केस 3 में जाता है, 1 और 2 में नहीं जाता है। अगर 1 हुआ तो 2 और 3 में नहीं जाता है। तो वैल्यू के हिसाब से उन केसेस के वैल्यू में ये शिफ्ट करता है। ओके, तो ऐसा हमारा switch काम करता है। क्या करता है, switch काम करता है। कैसे करता है, ए की जो वैल्यू है ये केस के वैल्यू से मैच करना चाहिए। तो केस पे हम जो वैल्यू दे रहे हैं ए के वैल्यू से मैच करना चाहिए, और जो वैल्यू ए में हमने दिया है अगर वो वैल्यू का केस एग्जिस्ट कर रहा है तो वो क्या करता है, उस केस में switch कर जाता है और उस केस के अंदर जो भी इंस्ट्रक्शंस हमने पास किया है उस इंस्ट्रक्शन को प्रिंट कर जाता है। उसके बाद ख़त्म होने के बाद ये इंस्ट्रक्शन 2 में आ जाता है। तो ये हमारा switch केस हो गया। तो goto, goto हमारे Jump Statement में आता है। Conditional Statement में हमारा if else, nested if else, switch ये आता है। ओके, तो goto हमारा आता है यहाँ पे Jump Statement के अंदर। अब Jump Statement कराता क्या है, जंप नाम से ही समझ रहे हो, जंप यानी कि ये जंप करवाता है। तो कैसे जंप कराता है, तो कंपाइलर पहले आएगा, ये इंस्ट्रक्शन 1 देखता है, फिर इंस्ट्रक्शन 2 देखेगा, फिर जैसे ही goto को देखा तो goto का जो नाम है ना ये स्टार्ट, ये स्टार्ट जैसे ही देखा कंपाइलर ने goto और स्टार्ट देखा, तो कंपाइलर ढूंढेगा ये स्टार्ट हमने लिखा कहाँ है। तो मैंने यहाँ पे स्टार्ट इंस्ट्रक्शन वन से पहले लिखा हुआ था, तो कंपाइलर जंप कर जाएगा इस स्टार्ट में। तो goto का काम क्या होता है, जहाँ पे हमने goto का नाम लिखा है उस नाम पे जंप करा देना। तो ये इंस्ट्रक्शन थ्री प्रिंट नहीं होगा, इंस्ट्रक्शन टू के बाद goto और स्टार्ट देखकर डायरेक्टली यहाँ पे ये जंप कर जाएगा। तो ये हमारा हो गया goto. अब आते हैं हम return Statement में। तो return हमारा एक और Jump Statement है जो फंक्शन से फंक्शन जंप कराता है। तो यहाँ पे हमारे पास एक फंक्शन वन है और एक फंक्शन टू है, ओके। तो फंक्शन वन के अंदर हमने जो मेन फंक्शन है उसके अंदर हमने फंक्शन टू को कॉल किया। जैसे ही फंक्शन टू को कॉल किया, ये क्या, ये कंपाइलर क्या किया, फंक्शन टू में जंप कर दिया। जैसे ही फंक्शन टू में जंप किया तो हमने यहाँ पे इंस्ट्रक्शन वन को देखा, फिर return देख लिया। तो कंपाइलर ने जैसे return देखा, ये वापस जो है मेन फंक्शन जहाँ पे आपने फंक्शन को कॉल किया था उस फंक्शन पे पहुंच जाएगा। ये इंस्ट्रक्शन टू जो है यहाँ पे नहीं प्रिंट होगा। कंपाइलर return देखते साथ ही ये ऊपर की तरफ जो मेन फंक्शन है इस मेन फंक्शन में जंप कर जाएगा। तो return का काम क्या है, फंक्शन से फंक्शन जंप करवाना। उसके बाद हम आते हैं break में। break भी एक और हमारा Jump Statement है जो कि यूज होता है एक प्रोग्राम या एक इंस्ट्रक्शन को टर्मिनेट कराने में। तो फंक्शन वन है ये हमारा, उसके अंदर पहले हमने इंस्ट्रक्शन वन देखा। इंस्ट्रक्शन वन के अंदर हमारे पास एक if Statement है। If Statement के अंदर एक फिर से एक इंस्ट्रक्शन है, क्योंकि इफ के अंदर भी हम इंस्ट्रक्शन देते हैं। उसके अंदर एक और इफ है, इफ के अंदर एक और इफ, तो ये एक nested if हो गया। तो जैसे ही कंपाइलर ने इस break को देखा, जैसे ही कंपाइलर ने इस break को देखा, तो ये क्या करता है, टर्मिनेट कर देता है और डायरेक्टली जंप कर देता है इंस्ट्रक्शन। जो इफ के बाहर जो इंस्ट्रक्शन होगा, जो कि इंस्ट्रक्शन टू होगा, वहां पे जंप करा देता है। ये जो इफ के अंदर वाला जो इफ था ना, अब ये नहीं होगा, क्योंकि कंपाइलर ने यहाँ में break को देख लिया, तो इसके आगे वाला पार्ट जो है इफ के अंदर वाला वो प्रिंट नहीं होगा। तो इफ से बाहर निकल जाएगा वो, और ये जो है इंस्ट्रक्शन टू को प्रिंट कर जाएगा। तो ये हमारा break हो गया। अब बढ़ते हैं हम continue की ओर। तो continue क्या करते हैं हमारा, तो सेम यहाँ पे हमने एक फंक्शन ले लिया, फंक्शन के अंदर सेम एक इंस्ट्रक्शन पास कर लिया, फिर हमने एक if condition चलाया, इफ के अंदर एक और इफ चलाया। तो यहाँ पे क्या हो जा रहा है, हमने इफ में इंस्ट्रक्शन एक दिया और उस इंस्ट्रक्शन में हमने continue को लिख दिया, ओके। तो कंपाइलर यहाँ पे क्या करता है, break की तरह यहाँ पे टर्मिनेट तो कराता है, लेकिन ये if condition से बाहर नहीं जाएगा, ये if condition से बाहर नहीं जाएगा। ये बस ये जो इंस्ट्रक्शन है ना, ये वाला जो इंस्ट्रक्शन जिसमें हमने continue को ये यूज़ किया था, बस इस इंस्ट्रक्शन को टर्मिनेट करेगा और इस इंस्ट्रक्शन को प्रिंट नहीं करेगा। इसके आगे का जो है ये जो है इसे प्रिंट कर जाएगा, फिर यहाँ से फिर से बाहर आकर वो इंस्ट्रक्शन टू को प्रिंट कर जाएगा। तो continue का बेसिकली काम होता है चीज़ों को टर्मिनेट कराना और स्किप कर देना, टर्मिनेट करके स्किप कर देना, ना कि उस पूरे इंस्ट्रक्शन से बाहर निकल जाना। जैसे कि break हमारा पूरा इफ से बाहर निकल के आगे का इंस्ट्रक्शन लिखता है, लेकिन continue हमारा इफ के इफ के अंदर ही रहता है, लेकिन जिस लाइन में हमने continue को, जिस इंस्ट्रक्शन में हमने continue को यूज़ किया था, बस उस इंस्ट्रक्शन, उस पर्टिकुलर लाइन को वो स्किप कर देता है, लेकिन वो इफ के अंदर ही रहता है। इफ खत्म होने के बाद ही वो इंस्ट्रक्शन टू में जंप कर देता है आगे के इंस्ट्रक्शन में। तो ये हो गया हमारा continue. अब चलते हैं हम लूप Statements पे। तो हमारे पास लूपिंग Statement में तीन तरह के होते हैं, for, while and do while. तो स्टार्ट करते हैं for loop से। for loop के जो पैरेंथेसिस होते हैं ना, उसके अंदर for loop में हम तीन चीज़ पास करते हैं। एक तो हमारा इनिशियल वैल्यू वेरिएबल का, दूसरा वेरिएबल का कंडीशन, और तीसरा वेरिएबल को हम इंक्रीमेंट कर रहे हैं या डिक्रीमेंट कर रहे हैं। तो इंक्रीमेंट यानी कि हर एक हर एक बार हम ए में एक प्लस वन ऐड कर रहे हैं। तो पहला ए का वैल्यू वन था, पहला बार जब लूप चला तो ए की वैल्यू क्या हो गई है, ए प्लस प्लस, यानी कि ए प्लस वन, तो वन प्लस वन टू। दूसरे बार जब लूप चला तो थ्री फोर फाइव, ऐसे ए का वैल्यू इंक्रीज होता रहेगा। तो यहाँ पे लूप कैसे काम करता है, इंस्ट्रक्शन वन आया, इसने लूप देखा, फिर यहाँ पे आया, इसे प्रिंट करेगा। ये तब तक प्रिंट करेगा जब तक ये जो कंडीशन है ना ये सेटिस्फाई नहीं हो रहा है। अब ए की वैल्यू वन है, अब यहाँ पे कंडीशन क्या हमारा, a lesser than equal to ten. अब ए हमारा lesser than equal to ten है, यस करेक्ट है, कंडीशन ट्रू हो जा रहा है क्योंकि वन हमारा टेन से छोटा है और इक्वल नहीं है, लेकिन टेन हमारा छोटा है ना, तो सही कंडीशन सही है, तो ये प्रिंट हो गया। तो यहाँ पे ए की वैल्यू एक प्लस हो गई। फिर आया, अब ए की वैल्यू टू हो गई है, तो टू क्या टेन से छोटा है? यस छोटा है, फिर से ये चलेगा और ए की वैल्यू टू प्रिंट हो जाएगी। फिर ये घूम कर आया यहाँ पे, अब ए की वैल्यू हो गई है थ्री क्योंकि ए इंक्रीमेंट हो रहा है यहाँ पे प्लस प्लस, थ्री टेन से छोटा है, यस छोटा है, सेम ऐसे प्रिंट होगा। तो ये वन से लेकर टेन तक चलेगा, जैसे इक्वल टू इक्वल टू टेन आया टेन तक चलेगा क्योंकि हमने lesser than equal to ten, तो ये टेन भी प्रिंट करेगा। अगर हम बस लेसर देन यूज़ करते और इक्वल टू नहीं करते तो ये टेन प्रिंट नहीं करता, बस नाइन तक प्रिंट करता और लूप को एंड कर जाता। क्यों एंड हो जाएगा? क्योंकि ए की जो वैल्यू है ना वो टेन से ऊपर चले जाएगी। टेन से ऊपर यानी कि इलेवन, तो eleven is lesser than ten नहीं ना, तो ये कंडीशन फॉल्स हो गया और ये लूप से बाहर आकर इंस्ट्रक्शन टू को प्रिंट कर देगा। तो ये हो गया हमारा for loop. For loop को हम नोन लूप इसलिए बोलते हैं क्योंकि for loop में हमें स्टार्टिंग वैल्यू पता है और एंडिंग वैल्यू पता है, इसलिए हम इसे बोलते हैं नोन लूप। अब हम आएंगे while loop में।
while loop होता तो है एक लूप ही, ये भी हमारा लूप ही चलाता है। ओके, ऐसे ही लूप चलता रहता है इसमें भी, जब तक कंडीशन ट्रू हो जा रहा है ये लूप चलता रहेगा, जैसे कंडीशन फॉल्स हो ये लूप बंद हो जाएगा। तो वाइल में ये फ़र्क है कि हमें वाइल में स्टार्टिंग वैल्यू नहीं पते। ओके, हमें बस इतना पता है कि कहाँ पे उस चीज़ को रोकना है, तो एंडिंग वैल्यू बस हमें पता है, स्टार्टिंग का जो वैल्यू हमें इसे नहीं पता है। तो इसलिए हम इसे बोलते हैं अननोन लूप, क्योंकि हमें इसमें यहाँ पे स्टार्टिंग वैल्यू नहीं पता है। यहाँ पे बस हम कंडीशन पास करते हैं, यहाँ पे कोई इनिशियल वैल्यू नहीं देते हैं, कोई इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट नहीं देते। तो यहाँ पे मैंने ए, ए ले लिया, A should be lesser than equal to ten, और मैंने यहाँ पे प्रिंट के जगह ए प्लस प्लस या बॉडी में कर दिया। ओके, अब यहाँ पे ए की वैल्यू स्टार्टिंग में मैंने दे दी ज़ीरो, स्टार्टिंग में ए की वैल्यू ज़ीरो दे दी। अब क्या होगा, यहाँ पे लूप चलना स्टार्ट हुआ, ए की वैल्यू ज़ीरो है, zero is lesser than ten, yes true, फिर लूप चला, वन चला, टू चला, थ्री चला, जैसे ही इलेवन हुआ यहाँ पे तो ये कंडीशन फॉल्स हो जा रहा है ना, eleven is not equal to ten और नॉट लेसर देन टेन, तो ये लूप से बाहर आके इंस्ट्रक्शन टू प्रिंट कर जाएगा। तो सेम हमारा do while loop भी होता है, लेकिन do while loop में फ़र्क यही होता है, do while loop में पहले बॉडी चलता है फिर उसके बाद हमारा लूप चलता है। तो ये कैसा चलता है, ऐसे होता है, ऐसे चलता है। ओके, तो इसलिए हम do while loop को हम बोलते हैं पोस्ट कंडीशन लूप, यानी कि बाद में लूप आता है, और वाइल को हम बोलते हैं प्री कंडीशन लूप। तो ये सेम वाइल जैसे ही चलता है, क्योंकि यहाँ पे भी हमारे पास कोई इनिशियल वैल्यू नहीं है, बस कंडीशन है। जब तक कंडीशन चल रहा है, कंडीशन ट्रू हो रहा है, तब तक ये लूप चलता है। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ तो ये लूप break होकर आ जाता है हम इंस्ट्रक्शन टू में। तो ये हो गए हमारे सारे Statements. तो नेक्स्ट lecture में हम समझते हैं प्रोग्रामिंग के ज़रिए ये Statements को कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है और अच्छे तरीके से हम समझेंगे इसे। सो थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट lecture में।